हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube channel Dr. Shandilya lectures में। यहाँ पे अभी मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़, और न्यूज़ है आपके Counselling और choice filling के रिगार्डिंग। तो नोटिफिकेशन ये दे रहा है आपको एनओयू कि आपकी जो Counselling होगी 17 तारीख को, तो उसके रिलेटेड क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। तो Counselling का जो वेन्यू होगा आप लोग को जैसे मैं बता देना चाहूँगा कि Counselling आपकी होगी कहाँ पे, तो वो होगी गांधी मैदान के पास है ज्ञान भवन, उसके मल्टीपर्पज़ हॉल में होगा। और जिनका Counselling 17 तारीख को होगा उनको 16 तारीख को नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और ज़रूरी नहीं कि सबका Counselling 17 तारीख को ही हो जाए, बहुत की उसके बाद भी होगा, क्योंकि एक डेट है 17 तारीख से आगे तक का, जिसके बारे में मैंने वीडियो बनाया था। प्रीवियस वीडियो में आप जाके देख सकते हैं, डेट के रिगार्डिंग मैंने वीडियो बनाया था कि किस डेट को कौन से राउंड की Counselling होगी, कब तक चलेगी, सारा कुछ का मैंने इन्फॉर्मेशन प्रीवियस वीडियो में दिया, आप वहाँ से सारी जानकारी ले लेंगे। और एक बात और कि Counselling जो है आपकी लोकसभा चुनाव के दिन नहीं होगी। और Counselling के लिए फ़ी जो है आप लोग को पता होना चाहिए कि यहाँ पे निर्धारित किया गया है, जो कि फ़ी है इस प्रकार से कि जनरल के लिए 1000 देना होगा और BC, EBC, WBC दिव्यांग के लिए 750 रुपये, SC ST के एस्पिरेंट्स के लिए 500 रुपये निर्धारित किए गए हैं। और ये पेमेंट जो आपको 10 तारीख से लेके 15 तारीख यानी कि अप्रैल में आपको करना होगा। और जिसका जो है वेबसाइट आपको इस तरह से, जिस तरह से भी स्क्रीन पे देख रहे हैं, यही उसका वेबसाइट है। और ये वेबसाइट आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी, वहाँ से भी आप देख लें। वहाँ पे आपको इसी डेट के अनुकूल आपको पेमेंट करना होगा एसबीआई कलेक्ट के माध्यम से। तो ये हो गया आपकी छोटा सा इन्फॉर्मेशन। और बाकी की इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे ये देना चाहूँगा कि आप लोग यदि choice filling कर रहे हैं, जिसने कर दिया है कोई बात नहीं, जिसने नहीं किया वो गौर से सुनेंगे कि मान लीजिए कि choice filling आपको दिया हुआ है, आपने 10 ऐसे कॉलेज को सेलेक्ट किए और उसमें आपको सेलेक्ट करना है, तो आप उल्टा नहीं करेंगे, आप एकदम सीरियली करेंगे। मान लीजिए कि मैं फीमेल के लिए बता रहा हूँ कि फर्स्ट नंबर में पटना वुमेंस ट्रेनिंग कॉलेज है, तो फर्स्ट नंबर में मान लीजिए है पटना वुमेंस ट्रेनिंग कॉलेज, और नाइन्थ नंबर में है पटना वुमेंस कॉलेज, और दो सौ इक्यावन नंबर में है government women's training college Gardanibagh. तो इस तरह से 1, 9 और 201 का सीरीज है। तो आप पहले ऐसा नहीं कि 201 को सिलेक्ट कर लिए, फिर 9 को, फिर 1 को, ऐसा नहीं, पहले आपको 1 को सिलेक्ट करना है, फिर 9 को, फिर 201 को। तो इसी तरह से आप एक सीरीज में सेलेक्ट करेंगे, उल्टा पुल्टा सेलेक्ट नहीं करेंगे। और बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल में ये देखने को मिल जाएगा आपको, अभी रिसेंटली जो प्रिंट किया है बहुत सारे न्यूज़पेपर, वहाँ पे कि आपको दिया मिल जाएगा कि 331 में या 330 में से 330 भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसा गलती ना करेंगे आप। आप कोशिश ऐसा कर सकते हैं कि 10 से ज़्यादा यदि ले रहा हो वहाँ पे इनपुट तो आप खुद से कर सकते हैं। हालांकि जो भी साइबर एक्सपर्ट हैं, जो भी साइबर कैफ़े वाले चलाते हैं एक्सपर्ट है, वो ये सब चीज़ नहीं कर रहा है अप्लाई, क्योंकि वो लोग सोचते हैं कि टाइम लैप्स है। और इनरोलमेंट जब भी आप करेंगे, मतलब कि ये choice filling कॉलेज का, तो ध्यान रहे कि आप लोग, फिर से मैं बता देना चाहूँगा कि सीरीज़ में करेंगे, सीरीज़ में नहीं होगा तो वहाँ से वो रिजेक्ट कर देगा, क्योंकि वो लोग चाहते हैं कि आप एक छोटा सा मिस्टेक करो और वो फॉर्म को रिजेक्ट कर देगा। बहुत का ऐसा भी हुआ है जिसका कोई नहीं गलती हुआ है फॉर्म में, नाम में या फिर उनका सिग्नेचर में, उनका मार्क यहाँ पे कम आ जा रहा है। बहुत सारे ऐसे कमेंट मिल रहे हैं कि जिन्होंने 60 के रेंज में लिखा है उनको सिर्फ और सिर्फ 36 क्वालिफाइंग मार्क मिल रहे हैं। तो ये बहुत बुरी बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आप क्या करेंगे, कोई भी गलती नहीं करेंगे आगे की। और एक बात हाँ कि आप लोगों में से यदि किसी की सिग्नेचर मिस्टेक हो गई है तो आपने यदि जेन्युइन सिग्नेचर किया है एग्ज़ाम सेंटर पे तो सही है, आप वही सिग्नेचर करेंगे वहाँ काउंसलर के सामने भी। काउंसलर के सामने थोड़ा आपको जो है नॉर्मली पेश आना पड़ेगा, थोड़ा आपको वहाँ पे सीधा से रहना पड़ेगा। उनके सामने यदि आप थोड़ा एबनॉर्मली पेश आते हैं तो वो लोग हो सकता है कि आपका फॉर्म को वहीं पर रिजेक्ट कर दें। तो इसीलिए आप उनके साथ थोड़ा पोलाइटली बिहेव करें, क्योंकि वो लोग तो चाहते हैं कि आप कोई मिस्टेक करो, उनको गुस्सा दिलाओ, ताकि वो आपका फॉर्म को डायरेक्टली रिजेक्ट कर दें और आपको वहाँ से बोले कि आप जाइए, आपका यहाँ पे नहीं हो पाएगा Counselling. साथ में एक बात और कि आप लोग निगेटिव थॉट मन में बिल्कुल नहीं लाएंगे कि मेरा इतना कम मार्क है मैं अप्लाई नहीं करूँगा। यदि आपका जस्ट क्वालिफाइंग मार्क है फिर भी आप अप्लाई करें, क्या पता लक बाय चांस लग जाए और आपको कॉलेज मिल जाए। ज़रूरी नहीं कि आपके अपने ही डिस्ट्रिक्ट में मिले, और ये भी ज़रूरी नहीं कि आपके अपने डिस्ट्रिक्ट में नहीं मिले। ज़्यादातर चांस रहता है आपके अपने डिस्ट्रिक्ट में मिलने की, क्योंकि आपका डोमिसाइल से लेकर आपका लगभग डॉक्यूमेंट्स वहीं की रहती है। और जैसा कि आप सबको पता होना चाहिए कि लास्ट डेट जो है choice filling की वह 5 अप्रैल तक की है। और फिर से मैं एक बात बता देना चाहूँगा कि आप लोग वहाँ पे 10 कॉलेज से ज़्यादा यदि वहाँ पे ले रहा है इनपुट में, तभी आप लोग ज़्यादा कॉलेज देने की कोशिश करें। नहीं तो यदि आप फीमेल कैंडिडेट हैं, आप ज़्यादा कॉलेज देते हैं, मान लीजिए हो गया और घर से ज़्यादा दूर, तो वो भी एक प्रॉब्लम हो सकता है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे आपको बता देना चाहूँगा कि डॉक्यूमेंट्स आपको क्या-क्या लेके जाना है। तो डॉक्यूमेंट्स में आपको लेके जाना है 2019 में अभी जो आपकी सीईटी के एग्ज़ाम हुई है उसके एडमिट कार्ड को प्रायोरिटी देंगे आप, साथ में आपका रिजल्ट कार्ड जो कि है मार्क वाला उसका प्रिंट ले लेंगे आप, साथ में मैट्रिक से लेके ग्रेजुएशन तक के जो आपके होंगे मार्कशीट वो आपको लेना है, साथ में आपको लेना है मेन सर्टिफिकेट। और यदि आप 2017 के हैं तो आपको लेना है प्रोविजनल, यदि आपका मेन सर्टिफिकेट नहीं आया है तो ओरिजिनल वाला तो आप ले सकते हैं प्रोविजनल। साथ में आप यदि रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो आपको लेना है आरक्षण श्रेणी वाला आपका जो सर्टिफिकेट आता है वो, और साथ में आपका आय, आय वाला लेना है, इनकम वाला सर्टिफिकेट, साथ में आपको जाति प्रमाण पत्र, साथ में आपको डोमिसाइल। यदि आप सैनिक कोटा में से है तो उसके रिलेटिवली जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स आते हैं वो आपको लेना पड़ेगा। डिफरेंशियली डिसेबल्ड है या फिर दिव्यांग है तो आपको उसके लिए भी आपको अपना डॉक्यूमेंट्स लेके जाना होगा। तो इसके साथ आप सब पे क्या करेंगे कि आप खुद से उस पर अटेस्टेड कर देंगे, खुद से आप अपना एक सिग्नेचर उस पर करेंगे, मतलब उसका फ़ोटो स्टेट भी साथ में रखेंगे और फ़ोटो स्टेट पे आपका खुद का सिग्नेचर होना चाहिए। और एक बात और कि आप लोगों में से यदि अभी तक choice filling नहीं किया है और वहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि क्या आप चौदह सौ सड़सठ अप्रशिक्षित शिक्षकों के लिए आरक्षित सीटें चाहते हैं, यदि आप रेगुलर मोड के हैं तो आप बिल्कुल वहाँ पे नो को सेलेक्ट करेंगे। यदि आप डिस्टेंस मोड से हैं, आप टीचर हैं, तभी आप उसको येस को सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज़ नहीं करेंगे। तो आशा करता हूँ कि आप सभी को ये जानकारी अच्छा लगा हो। यदि आप नए हैं तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें और लेटेस्ट अपडेट के लिए वहाँ पे जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि सबसे पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलेंगे अगले वीडियो में जो कि होगा आपके ही इन्फॉर्मेशन रिलेटेड या फिर आपके स्टडी रिलेटेड। तब तक के लिए जय हिंद।
आशा करता हूं कि आप सभी को हमारे वीडियो पसंद आया हो। हमारी इस वीडियो को LIKE करें और साथ ही हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE करें और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को ताकि नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे जल्दी।